लालूप्रसाद यादव के बेटे तेशपरताब यादव के बाद उनके छोटे बेटे तेजिस्वी यादव ने भी बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार पर बड़ा आरोप लगाया है पूर उपमुख्यों मंत्री रहे तेजिस्वी यादव ने कहा कि नितिश कुमार उन्हें जहर देनी की साज़िश रच रही है तेजिस्वी के इस बयान से बिहार की राजनीती में भुचाल आनत तै है हलक इस पर नितिश कुमार का कोई बयान नहिं आया है तेजिस्वी ने कहा कि नितिश कुमार आरजेडी की सविधान बचाव नया यात्रा को मिल रहे समर्थन से बॉकलाहट में है इसलिए उनके खिलाफ साजिशे रची जा रही है नितिश फोन टैपिंग के बाद अब सरकिट हाउस में उनके ठेहरने से लेकर खाने पीने की चीजों में नशीले और जहरीले परदार तक मिलाने की कोशिश की जा रही है और नितिश कुमार ये सब उनकी छवी को खराब करने के लिए कर रहे है वो अपने विरोधियों को निप्टाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं तेजिस्वी ने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रहा है कि एक 28 साल के नौजवान उनका क्या बिगाड सकता है अला कि तेजिस्वी के आरोप पर जेडियों से अभी तक कोई प्रतिकरिया सामने नहीं आई है इससे पहले लालू के बेटे तेजपरताव यादव भी नितिश पर उनके बंगले में भूत छोड़ेने का आरोप लगा चुके है